गुड मॉर्निंग दोस्तों तो बज रहे हैं सुबह के छः और मेरी सास ने शुरू कर दिया है सफ़ाई अभियान। तो चल रही है गोबर से लिपाई, क्योंकि ये गाँव है और शुद्ध माना जाता है गोबर से लिपाई पुताई। और दूसरी तरफ़ चल रही है हमारी पेड़ के ताजे बड़े ही मीठे नारियल की घिसाई। और जैसे ही इन सारे नारियल की घिसाई हो जाएगी तो इससे हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी गुड़ के लड्डू, जो मैं आपको बाद में दिखाऊँगी। और जैसे ही ये सारे घिसाई हो जाएँगे तो हम लोग झटपट रेडी होके निकलेंगे मार्केट के तरफ़, क्योंकि DIWALI, लक्ष्मी पूजा और काली पूजा की शॉपिंग करनी तो पड़ेगी। तो हम लोग चले गए फ्रूट्स मार्केट और मार्केट में तो जाके यार मेरा तो एक पल दिमागी काम नहीं कर रहा था, रातों ही रात सारे फलों के रेट बढ़ गए हैं। तो कुछ ना समझते हुए फिर भी तो कुछ लेना ही था तो मैंने मिला जुला के तो अपनी फ्रूट मार्केट कंप्लीट कर ली। और लेना था पूजा है तो पूजा में यार बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो लगती हैं वो भी सारा हमने लिया। लेने के बाद जो है हमें अपनी मूर्ति लेनी थी माँ लक्ष्मी की, और हमें बहुत बड़ी नहीं लेनी थी, बहुत छोटी लेनी थी क्योंकि मंदिर घर बहुत छोटा है। उस हिसाब से मैंने अपने लिए एक मूर्ति चूज़ कर ली है। आप देख रहे हैं कितने सुंदर सुंदर बहुत ही मतलब बहुत ही कम प्राइस में मूर्तियाँ थी और बहुत ही सुंदर थी। मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। मैं थोड़ा बड़ा लेना चाहती थी, पर सास ने बोला नहीं, हमें छोटा ही चाहिए क्योंकि मंदिर छोटा है। तो मैं एक मूर्ति पसंद करके लेके आ गई हूँ। तो मैं आपको बाद में दिखाऊँगी मैं कौन सी मूर्ति लेके जा रही हूँ। ठीक है तो और फिर हमें लास्ट टाइम हमने फिर मार्केट में सोचा कि और कुछ लेना तो नहीं है। फिर हमने सारे फ्रूट मार्केट लेते लेते अब याद आया कि गन्ना रह गया। तो फिर गन्ना हमने लिया कुछ। गन्ना वन्ना लेने के बाद हम लोग हमारी मार्केट पूरी कंप्लीट हो चुकी थी। हमने कुछ स्वीट लेना था, वो भी ले लिया। लेने के बाद हम लोग, मैं आपको थोड़ा सा रिव्यू दिखा देती हूँ कि देखो बाज़ार में कितना भीड़ था। और फिर ये तो मैंने कर लिया था आज का काम। फिर हमें दूसरे सुबह उठना था और उठ के जाना था मंडी, फूल मंडी। मतलब हमारे इधर फूलों की बहुत बड़ी मंडी है और सीरियसली इतना कम प्राइस में मुझे इतने फूल मिलेंगे मैंने मैंने सोचा नहीं था। मतलब मुझे थोड़ा चाहिए था पर दिल तो कर रहा था मैं सारा ही ले लूँ। देख रहा हूँ कितने प्यारे लग रहे हैं। आपको बनी हुई ऐसी लड़ी मिलेगी। और ये सब फूल ना मैं क्या ही बताऊँ, इतने सस्ते थे कि मैं क्या ही बोलूँ। मुझे बहुत अच्छे लगे, पाँच रुपये, दस रुपये किलो के हिसाब से मुझे काफ़ी फूल मिल गए। तो सारा शॉपिंग मैंने करा, करने के बाद जो हम कच्चा सामान लेके आए थे तो आज का टाइम तो बहुत ही कम है क्योंकि आज DIWALI थी। तो DIWALI के सुबह सुबह हमने सारा घर साफ़ करके तो ये नारियल के लड्डू जो थे मैंने फटाफट बनाए और ये मुरमुरे के लड्डू मैंने बना लिए।
और भी एक आध लड्डू बनाए थे जो मैं शूट नहीं कर पाई। और सुबह सुबह नहा धो के पूजा की तैयारी करके, ये जो होता है इसे बंगाली में अल्पना बोलते हैं तो मुझे बहुत अच्छी कलाकारी तो नहीं आती तो जितना भी आता है मैंने करा, क्योंकि मेरे पास और अच्छा करना भी चाहती थी, बट एक छोटा बच्चा होने के कारण बहुत सारी चीज़ें टाइम से नहीं हो पाती है। तो ये दो कितनी प्यारी सी लग रही है ना लक्ष्मी माता, मुझे बहुत क्यूट फेस था। मेरी सास को भी बहुत पसंद आया कि नहीं आप बहुत अच्छा मूर्ति लेके आए हो, छोटा सा एकदम परफेक्ट साइज़ लेके आए हो। तो हम लोग अभी पूजा में बैठ गए, क्योंकि सुबह सुबह अभी लक्ष्मी माता का पूजा जो होता है वो सारा हम लोगों को निपटाना है, फिर दोपहर का लंच भी बनाना है और उसका शाम का प्रोग्राम भी बहुत ही अच्छा है। तो ये देख रहे हो आप, ये जो कमल का फूल है ना, तो इसमें लक्ष्मी माता विराजमान होती है। तो मेरी सास ने तो इस तरीके से माता को विराजमान करा है और ये कमल का फूल उनको दिया है ताकि वो उसमें भी बैठे। और शाम हो गई है और शाम को मैंने अपने जो बरांडा होता है तो उसमें मैंने ये रंगोली बनाई थी। घर को इस तरीके से मैंने डेकोरेट किया और हम लोग गए थे काली पूजा में, पड़ोस में काली पूजा थी, बहुत ही अच्छा उधर बंदोबस्त कर रखा था, काफ़ी अच्छा लग रहा था और अच्छा प्रसाद था। सबसे बड़ी अच्छी बात तो ये लगती है कि कहीं अच्छा प्रसाद और भोग मिल जाता तो फिर क्या ही बात होती है। तो उधर फ्राइड राइस थे और, और आलू का दम था और मतलब आलू की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और यम्मी थी और मिठाई थे। तो काली पूजा का भोग तो बहुत टेस्टी बनाया था। और फिर हम चले गए हमारे घर के पास जो पूजा हो रखा था वहाँ। तो फाइनली काली पूजा हमारी अब समाप्त हो गई, DIWALI भी आज रात ख़त्म हो गई। तो आप लोगों की DIWALI कैसे बनी आप हमको ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना और मेरी रंगोली आपको कैसी लगी ये भी बताना। और आप सबको मेरे तरफ से हैप्पी DIWALI, हैप्पी भैया दूज, सब खुश रहो।